नमस्कार दर्षकों मेरा नाम है अमित और आप दीख रहे हैं नभुदय प्लस काई आईए डालते हैं नजर आग पास की पिछास ख़बर उपर कस्वववीना के थाना परीशर में रवीवार को आगामी पर्व मोहर्रम और गनेश चतुर्ती के उपलक्ष में पीस कमेटी की बैठक का आयोजन प्रभारी निरिक्षक इस्वर सींग की अध्यक्सता में किया गया बैठक में कस्वे के समस्त ताजियादारों और गनेश उत्तप पंडालों के आयोजकों समेट गलमान नागरिक बाजन प्रतिनिदी मौजूद रहे उक्त अवसर पर सभी से दोनों ही तेवारों को सोहार्द और भाईचारे के सास्थ मनाने की अपील की गई बैठक में उपनिरिक्षक कस्वा इंचार्ज, रण विजय, उपनिरिक्षक सुकला, सिपाही वीर सिंग, सूरस सिंग समेत, गराम बलोरा के प्रधान, धरमेंदर राय, और फडब्बू, समास सेवी हरदयादब, एवं जामा मस्जित के पेश इमाम, इमरान साहब, सदर च जमेरी राइन, सहीद पहलवान, बवलू वंसूरी, बंटी साहू, बीरू साहू, सुभाज साहू, नीरस साहू, आदी मौजूद रहे, नवोदय पलस टाइम्स के लिए भवीना से ब्यूरो रिपोर्ट महर्रम वा गड़ेश उस्व के इन तौहरव को मत देने तरफटे हुए, पीस कमिटी की मीटिंग की गई, जिसमें मुस्लिम कमिटी जिनके भी ताजिय निकलेंगे, सभी लोग करीब करीग थे, और हिंदू कमिटी से भी काफी लोग थे, जो अपने गड़ेश मुर्धिया रखेंगे, और मुख्य बिंदू इस परकारता कि कोई भी नया प्रोग्राम चालू ने किया जाएगा, जो पुराने ताजिय रखे जा रहे हैं, अब तक रखे गए हैं, या जो गड़ेश जी की मूर्थियां अब तक रखी गई हैं, वो ही रखी जाएगी, और ताजियों या गड़ेश जी की मूर्ती का जो गिसर्जन होगा, वो उसमें नदी में सीधे ना होकर उसमें अलग से पूल बना के किया जाएगा, और ये प्रोग्राम जो है, गड़ेश उत्सव तो कल से ही शुरू हो रहा है, और हम अधाने छेट में कारश देव मंदिर हैं, उस मंद कल शयात्रा में भी फोस लगाया जाएगा, तो इन आयोजन में क्या डीजेश कूट द्वारा प्रति बंदित हैं, तो बिजेश तो पून रूप से बंद रहाएगा, लेकिन ये तियोहाट जो है, हल्की उसमें अपना ये लोग तो लिग मुजिक वखरा लगाती है, तो हल अब ताजियों में ढूलक बस्ती है तबले टाइप के बजायते तो उन सब में वो नहीं है तो अपने तबले बजाकर रोग अज़िए